हाय फ्रेंड्स, कल new moon है और कल new moon के दिन हम Goddess Hekate का ritual करते हैं। ओके, नाउ कल का दिन जो विशेज़ अभी तक मैनिफेस्ट नहीं हुई है या Goddess Hekate से भी अपनी विशेज़ बोलने के बाद, प्रेयर्स करने के बाद भी आपकी विशेज़ अभी तक नहीं मैनिफेस्ट हुई हैं, उनके लिए कल का एक ritual बताने जा रही हूँ। सी, Goddess Hekate की मान्यता है कि जो फोर क्रॉस रोड्स होते हैं ना, उनसे वो हमें बाहर निकालती हैं, रास्ता दिखाती हैं वहाँ पे। नाउ इसके लिए एक बहुत इफेक्टिव ritual है जो उनसे ही रिलेटेड है। आपको क्या करना है, new moon बेसिकली अगर मैं बता दूं तो आज के रात 11 बजे से ही new moon की तिथि लग जा रही है, शुरू हो रहा है। ओके, सो इसका इफेक्ट आज से शुरू है, तो अगर आप आज करना चाहते हो 11 बजे के बाद तो आप आज भी कर सकते हैं, नहीं तो कल रात को करोगे आप ये एक्टिविटी, ठीक है। अब क्या new moon ख़त्म होने के बाद भी हम कभी कर सकते हैं इसको? बिल्कुल कर सकते हैं आप। ये आ, बहुत इफेक्टिव होने वाला है। इसमें क्या करना है, कोई सी भी विश जो काफ़ी डेस्परेट हो जाती है या फिर मैनिफेस्ट हो ही नहीं रही है, बहुत टाइम से उसके रास्ते में ही रोड़े आ रहे हैं, तो ये रोड़ा ही हटाना है हमें। आप क्या करोगे, अपने घर से बाहर निकलो, रास्ते में कहीं से भी अगर आप चौराहा, मतलब चार रास्ते जो होते हैं बीच में, वहाँ पे से अगर आपको एक पत्थर मिले, पत्थर का टुकड़ा, वो आप छोटा सा पत्थर होना चाहिए, बहुत बड़ा नहीं, छोटा सा आपकी मुट्ठी में आ जाए वैसा कुछ आप उठा के उसको घर लेके आओगे, ठीक है। आज रात जो जिनको ये एक्टिविटी करनी है, दिन में आप कभी भी लेके आ जाओ, आज रात जिनको करनी है वो आप जाकर के अभी से लाके आप रख सकते हो। और रात में आपको एक कैंडल जला के, कैंडल जला लेना अगर जला सकते हो तो, अगर कोई दिक्कत नहीं है तो ठीक है। डेस्परेट विशेज़ हैं, जितना अच्छे से हम करते हैं रिचुअल्स को उतनी जल्दी जल्दी मैनिफेस्ट होता है, सिंपल। ओके, कैंडल की अपनी एनर्जी भी है, ये भी ध्यान रखना है, इसलिए कैंडल बहुत इफेक्टिव हो जाता है मैनिफेस्टेशन में, या कोई आप इस तरह का स्पेल या ritual कर रहे हो तो। हम्म, आप क्या करोगे, आप इस पत्थर को हाथ में लेकर के Goddess Hekate को याद करके जिस भी परेशानी में आप पड़े हो या विशेज़ हैं जो रुकी हुई हैं, मैनिफेस्ट नहीं हो रही है, उनके लिए प्रे करोगे। सिर्फ कि इस विश के रास्ते में आने वाले जो भी blockages हैं, जो भी रुकावटें हैं, वो सब ख़त्म कर दीजिए, ख़त्म हो जाए। ये प्रेयर करने के बाद, थोड़ी देर का ही प्रेयर है, प्रेयर करने के बाद आप इस पत्थर को ले जाके बाहर फेंक दोगे। ओके, अपने घर से बिल्कुल बाहर रोड पे फेंक दोगे आप इसको। अगर सपोज कुछ लोग ऐसे हैं जो कि अपार्टमेंट्स में रहते हैं या ऊपर किसी मंजिल पे रहते हैं और वहाँ से बालकनी से फेंकना है, तो क्या हम फेंक सकते हैं? आप फेंक सकते हैं वहाँ से, ठीक है। कोशिश कीजिएगा कि अगर वो पत्थर थोड़ा ऐसी जगह पे जाए जहाँ पे लोग आते जाते हैं, मतलब रास्ता होना चाहिए, ट्रैवल करने वाली जगह पे रोड होना चाहिए। ओके, बेसिकली रोड से रिलेटेड है ये। अगर आप रोड पे जाके फेंकते हैं तो और भी वेल एंड गुड रहेगा, अच्छा रहेगा। हम्म, सिंपल सी एक्टिविटी है, बट बहुत बहुत इफेक्टिव है एंड बहुत हेल्पफुल है। Goddess Hekate से आप अपनी प्रेयर कर सकते हैं, जितनी सारी विशेज़ हैं उन सबके लिए कर सकते हैं, एक के लिए अनेक के लिए, जॉब, पढ़ाई, मार्क्स, रिलेशनशिप, जो भी हेल्थ है, कोई और चीज़ है, हर चीज़ के लिए आप ये ritual करना आज या कल रात को ज़रूर करना। इसके बाद अगर Life में अगेन कभी ऐसा लगे कि स्टक हो गया है, चीज़ें रुक गई हैं, बढ़ी नहीं रही आगे, या फिर कोई काम है जो बन ही नहीं रहा, जिसमें बहुत बड़ी परेशानियां आ रही हैं, blockages आ रहे हैं, तब भी, भी यही काम कर लेना आप, इंस्टेंट हेल्प मिलेगी, आई एम टेलिंग यू, विश्वास के साथ करना, ओके। कभी-कभी होता है कि एनर्जीज रिप्लाई नहीं देती हैं, ठीक है, कुछ कुछ लोगों के लिए। जब आपको वो एनर्जी रिप्लाई नहीं दे रही है तो आप मूव ऑन करिए उस एनर्जी से, इंस्टेड ऑफ ये बोलने के बजाय कि नहीं ये सब कुछ काम नहीं करता। बिकॉज अगर आप एक एनर्जी के साथ नेगेटिव होते हैं तो वही नेगेटिव वाइब्रेशंस आप हर एनर्जी के लिए ट्रांसमिट करने लगते हो। नाउ व्हाट हैपन्स कि आप उनको छोड़ के कहीं भी और प्रेयर करोगे तो वहाँ पे भी आपकी प्रेयर एक्सेप्टेड नहीं होगी, एक्सेप्ट नहीं होगी, ओके। सो इनसे भी प्रेयर करने के बाद आप छोड़ दो, रिलीज़ कर लो, बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। एक ही चीज़ के लिए आपने अगर कोई विश थी, आप लेके आए स्टोन, आपने कर लिया, आपने वो स्टोन बाहर फेंक दिया करने के बाद प्रेयर। कितनी देर प्रेयर करना है, आपने कैंडल जलाया है, आप टेबल पे बैठ, टेबल चेयर यूज़ करके वहाँ पे बैठो, ज़मीन पे बैठो, फर्श पे बैठो, बेड पे मत करो, बेस्ट है, ठीक है। और वहाँ पे बैठ के आप इसको हाथ में लेके आप Goddess Hekate के चैंट कर सकते हो, विच इज़ goddess Hekate के चैंट करने से पहले हम सब जानते हैं कि सबसे पहले हमें अपने ड्रैगन का चैंट करना होता है, which is dragon magic begin now. Dragon की spirit को कॉल करना होता है। इसके बाद हम Goddess Hekate की कॉल करते हैं और फिर हमारी जो भी विशेज़ हैं। और हाँ, जिनकी जिनकी चाबियां हैं, सबकी चाबियां होंगी, I know goddess Hekate की की है सबके पास, उसको भी आप जब ये स्टोन लेके कैंडल जला के बैठे हैं तो कैंडल के पास अपनी उस चाबी को निकाल के, अगर फ़ोन के कवर के पीछे जैसे मैंने बताया था रखने के लिए, आ, वो चाबी निकाल के कैंडल के पास रख दें, वो भी चार्ज हो जाएगा। साथ में आपके विशेज़ में जो भी रुकावटें हैं वो भी ख़त्म हो जाएगी। कोई नई विश है जिसके लिए आपको अपनी प्रेयर करनी है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा, काफ़ी इफेक्टिव है। अच्छा, हनी ritual जो मैंने बहुत पहले बताया था उसके वीडियो आप लोग चेक कर सकते हैं, आप डाल सकते हो honey ritual of goddess Hekate by Suman Sharma, YouTube के सर्च में आपको वो वीडियो मिल जाएगी, तो वो भी आप कर सकते हो क्योंकि उससे काफ़ी सारे रिजल्ट्स आए थे, काफ़ी लोगों को बेनिफिट मिला था। हनी ritual के अलावा चाबियां जिन्होंने नहीं रखी है, जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं कि किस चाबी के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो Goddess Hekate बहुत मिराकुलस spirit हैं, गाइड हैं, Goddess हैं, जिनसे आप किसी भी प्रॉब्लम के लिए हेल्प मांगते हो, इंस्टेंटली आपको वो हेल्प करती हैं, ठीक है। मेरा तो मानना यह है कि उनकी चाबी हाथ में लेके आप उनसे रिक्वेस्ट करें, क्योंकि चाबी, टॉर्च और क्रॉस रोड पे पड़ा हुआ कोई पत्थर, ये सारी उनकी, उनके साइंस हैं, ठीक है, जो उनके आजू बाजू रहता है हमेशा। जब हम उनके साइंस को यूज़ करके उनसे प्रेयर करते हैं तो चीज़ें काफ़ी जल्दी वर्क करनी शुरू होती हैं, ओके।
सो, कुछ लोग बिना अपनी चाबी को हाथ में लिए भी प्रेयर करते हैं तो उनकी विशेष मैनिफेस्ट हो जाती है। लेकिन फिर भी मैं बोलूँगी कि आप लोग चाबी रखो, कुछ साइंस रखने चाहिए। वाई? बिकॉज कभी कभी लाइफ में सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि जब हम स्पिरिट्स को भी कॉल करते हैं, एनर्जीज को भी कॉल करते हैं, तो कोई रिस्पॉन्ड नहीं करता। लेकिन उनके साइंस अगर आपके हाथ में हैं, उनसे रिलेटेड किसी चीज़ में आपने उनकी एनर्जी पुट की है और वो आपके पास में है, तो क्या होता है कि आपके पास वो प्रॉब्लम्स आने नहीं देती हैं। बहुत से प्रॉब्लम्स को वो चीज़ें एब्जॉर्ब कर लेती हैं क्योंकि आपने उस चीज़ में वो एनर्जी डाल दी है। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि ये चाबियाँ रखो। मैं चाहती नहीं कि आपको उस लेवल तक जाना पड़े कि आपको प्रेयर भी करने की ज़रूरत पड़े, आपको डेस्परेट सिचुएशन, आप पहले से प्रोटेक्टेड रहो, एक शील्ड रहे आप लोगों के पास। तो वही शील्ड है ये चाबी। एंड ये चाबी कहाँ मिलती है, बहुत से क्वेश्चंस आते हैं मेरे पास। चाबी कहीं नहीं मिलती है, कोई आपको Goddess Hekate की चाबी नहीं दे सकता। आपके घर में कोई भी स्पेयर की पड़ी हो, रस्टेड नहीं हो, ध्यान रखना, शाइन वाली हो, चमकती हुई सी चाबी हो, लोहे की चाबी सबसे बेस्ट है। अगर लोहे की नहीं है तो जो भी चाबी है वो चाबी आप उनके साइन के तौर पे अपने पास रख सकते हैं। छोटी सी चाबी रखिए ताकि आपके फ़ोन के कवर के पीछे हमेशा रख पाओ उसको, क्योंकि फ़ोन ही एक ऐसी चीज़ है जो हर वक्त हमारे हाथ में हमारे पास रहती है, अवेलेबल रहती है। तो मैं ये चाहती हूँ कि ये जो ये जो कवच आपने बनाया है, ये कवच हमेशा हर वक्त हर पल आपके पास रहे। कभी भी लाइफ में कहीं भी हो, कहीं भी रहो, प्रोटेक्टेड रहो, सेफ रहो, which is very important in life. ठीक है। सो आज रात को आप ये ritual कर सकते हो। जाओ अभी एक छोटा सा पत्थर लेके आओ, रास्ते में पड़े हुए काफ़ी सारे मिल जाएंगे। अगर किसी को ये क्वेश्चन आता है कि हमारे घर में ही है स्टोन तो हम रख सकते हैं, ला सकते हैं। सी, बार बार मैं बोल रही हूँ, कुछ रिचुअल्स में कुछ चीज़ें बहुत मान्य होती हैं, तो इसमें जो है वो रोड का ही पत्थर आपको लेना है, घर में रखा हुआ एक्वेरियम का या वैसा कोई पत्थर नहीं। Goddess Hekate के लिए क्रॉस रोड का पत्थर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप क्रॉस रोड भी नहीं, आप अपने घर से बाहर निकलो, रास्ते में कोई ना कोई पत्थर मिल ही जाएगा। ऐसी जगह तो आप रह ही नहीं सकते जहाँ कि रास्ते में आपको एक छोटा सा भी पत्थर का टुकड़ा ना मिले। ठीक है, छोटा सा भी पत्थर मिल जाता है, बिल्कुल छोटा सा भी तो भी चलेगा, उतना मिल जाए कि आपकी मुट्ठी में आ जाए तो भी चलेगा। एंड अपने अपने रिचुअल्स आज रात को ज़रूर कर लें। चाबियों को भी रिचार्ज आज भी कर सकते हो आप चार्ज, और कल भी कर सकते हो। ठीक है, एंड लाइफ में कभी भी कोई प्रॉब्लम है तभी भी आप इस ritual को रिपीट कर सकते हो। ठीक है, but yes, new moon goddess Hekate का होता है एंड काफ़ी magical होता है, तो हम अपनी अपनी विशेष के लिए तो डेफिनेटली करेंगे। पॉजिटिव रहना है, सेल्फ लव में रहना है, चीज़ों को हमेशा आ, मैं क्या बोलूँ, बहुत पॉजिटिव तरीके से देखना है। ठीक है, कितनी भी लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आए, आप उसको अपनी सोच से कन्वर्ट करने की शक्ति रखते हैं। So that's all guys, thank you so much and God bless you all.